हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं Bajaj finserv के बारे में कि दोस्तों ये कितने टाइम में और क्या ये दस हज़ार के पार जाएगा। बिल्कुल जाएगा दोस्तों, टेन थाउजेंड को ये जल्दी क्रॉस करने वाला है। ये क्वेश्चन मार्क हमारे पास अराइज होता है। आप देखिए बजाज फाइनेंस और Bajaj finserv हमारे पास दो स्टॉक है। अब दोनों में से बेस्ट कौन सा होगा और आने वाले दिनों में आपको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कौन सा स्टॉक दे सकता है, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। क्योंकि आपको Bajaj finserv के बारे में तो पता है, Bajaj finserv ने काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है लोगों को। और अगर हम बोल सकते हैं तो दोस्तों जिन्होंने स्टार्टिंग में खरीदा होगा उनको तो बोल सकते हैं लाखों में वो खेल रहे हैं आज के रेट में। और ये स्टॉक देख लीजिए कभी नुकसान नहीं देता था, कभी भी नहीं। और आज के रेट में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मतलब बिल्कुल गिरा हुआ स्टॉक है। और अगर आप जानोगे इसका जो इंट्रेंसिक वैल्यू है, मैं बोल रहा हूँ आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट में स्टॉक मिल रहा है। अगर आपने अभी भी ये मतलब Bajaj finserv जो है अगर अभी भी आपने नहीं खरीदा तो मैं तो बोलूँगा मौका है आपके पास, खरीद सकते हो। हाँ, मान लीजिए जिनके पास पैसा नहीं है, छोटे निवेशक जो स्टूडेंट हैं और मान लीजिए जिनके पास कम पैसे है, ठीक ना, वो दोस्तों एक क्वांटिटी करके खरीदना स्टार्ट कर सकते हैं। बिल्कुल एक क्वांटिटी से खरीदना स्टार्ट कर सकते हैं। मान लीजिए टू मंथ में, थ्री मंथ में करके अगर आप एक क्वांटिटी में खरीदते हो तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होगा ऐसे स्टॉक्स में। अब हम दोस्तों ये किस बेसिस पे बोल सकते हैं कि जो बजाज फाइनेंस, Bajaj finserv, ठीक है, Bajaj finserv है जो टेन थाउजेंड को क्रॉस करेगा। तो सबसे पहले तो हमें देखना चाहिए इंट्रेंसिक वैल्यू। इंट्रेंसिक वैल्यू का मतलब तो आपको पता होगा दोस्तों, रियल वैल्यू, जो प्रोडक्ट का रियल प्राइस क्या है उस कॉस्ट, ठीक है दोस्तों। तो इसका जो स्टॉक का देख सकते हैं intrinsic value eight thousand nine hundred twenty nine rupees. तो अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बोलते हैं दोस्तों तो नाइन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास है, ठीक है, नाइन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास दोस्तों इसका जो केवल इंट्रेंसिक वैल्यू है। और अभी कौन से प्राइस में ये ट्रेड हो रहा है तो अगर हम देखते हैं तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए केवल five thousand one hundred eighty four rupees के आसपास ये ट्रेड हो रहा है। सोचिए अभी भी इसके पास इतना पोटेंशियल है कि ये अपने आप को डबल कर सकता है। तो आने वाले मान लीजिए कि आ जाते हैं दो साल पाँच साल में, क्या ये स्टॉक मुझे नहीं लगता कि दोस्तों ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास। और Bajaj finserv एक अच्छा स्टॉक है, धीरे धीरे हो सकता है। अब देखिए मैंने आपको जो है इंट्रेंसिक वैल्यू क्यों दिखाया, ठीक है, इंट्रेंसिक वैल्यू दिखाने के पीछे मेरा मोटिव क्या था। देखिए ये होता है दोस्तों इंट्रेंसिक वैल्यू का डेफिनेशन। यहाँ पर देख सकते हैं इन फाइनेंस, मतलब कि फाइनेंस आप समझ रहे हो पैसे के लेन देन जो कंपनी होती है दोस्तों, इंट्रेंसिक वैल्यू और the fundamental value is that, यहाँ देख सकते हैं इज द ट्रू. ट्रू का मतलब होता है दोस्तों रियल, रियल मतलब जो रियल प्राइस है उसका, ठीक है, इनहेरेंट एंड इसेंशियल वैल्यू, जो उसका इसेंशियल वैल्यू है वो Bajaj finserv का कितना है दोस्तों 8900 के आसपास, अप्रॉक्सीमेटली कितना है 900 के आसपास, सॉरी 9000 के आसपास, ठीक है, 900 नहीं 1000 है, ठीक है। तो 9000 के आसपास जो है दोस्तों उसका रियल वैल्यू है और उसका जो इसेंशियल वैल्यू है। लेकिन आज के डेट में वो क्या चला दोस्तों, केवल फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास चल रहा। और ये क्यों ऐसा हो रहा है दोस्तों, तो ये आपको पता है बिजनेस में और उसके कोई भी मैनेजमेंट में प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम था तो वो कोरोना वायरस की वजह से प्रॉब्लम था जो सडन आ चुका था, नहीं तो आज के डेट में मुझे लगता है दोस्तों फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास टच करने के लिए Bajaj finserv जो है रेडी हो जाता बिल्कुल।
अब कुछ लोग ये भी क्वेश्चन पूछेंगे कि आपने Bajaj finserv के बारे में बताया तो बजाज फाइनेंस को किस प्राइस पे खरीदा जाए, क्योंकि दोस्तों बजाज फाइनेंस भी उसी ग्रुप का अच्छा कंपनी है। तो देखिए बजाज फाइनेंस का जो रियल वैल्यू बताया जा रहा है दोस्तों वो है one thousand six hundred twenty six rupees, ठीक है। तो और अभी जो इसका करंट Market प्राइस चल रहा है two thousand three hundred forty six rupees के आसपास। तो ये क्या है दोस्तों, ओवर वैल्यूड है। ओवर वैल्यूड का मतलब ये आपको महंगे वैल्यूएशन पे मिल रहा है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर आपको थोड़ा सा जो है ज़्यादा एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। अगर देख लीजिए आपके पास दो ऑप्शन है दोस्तों, एक फाइव थाउजेंड का स्टॉक खरीदते हो और एक टू थाउजेंड का स्टॉक खरीदते हो, ठीक है ना। तो प्रोडक्ट दोनों अलग अलग है, इतना याद रखिएगा, बिजनेस अलग है, प्रोडक्ट अलग है। लेकिन दोस्तों अगर आप ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ वाला प्रोडक्ट खरीदोगे तो ये आपको सस्ते में मिल रहा है। आप ये मत देखिए कि इसका प्राइस ज़्यादा है। अगर देख लीजिए आप मान लीजिए कि एप्पल का फ़ोन खरीदेगा तो दोस्तों वो आता है फिफ्टी थाउजेंड के आसपास, ठीक है। अगर आप नोकिया, सैमसंग, वीवो का खरीदेगा तो दोस्तों उसका कितने में आ जाता है दोस्तों, मान लेते हैं टेन थाउजेंड से स्टार्ट हो जाता है कि नहीं। लेकिन दोस्तों अगर यही टेन थाउजेंड से मान लीजिए कि नोकिया का मोबाइल टेन थाउजेंड मिल रहा, अगर आपको यही ट्वेल्व थाउजेंड में दे रहा तो ये क्या है, महंगा आपको दे रहा है, तो ये एक्सपेंसिव है, तो हम नहीं खरीदेंगे। लेकिन दोस्तों अगर मान लीजिए ये देखिए फिफ्टी थाउजेंड का स्टॉक है, ठीक है, ये फिफ्टी थाउजेंड किसका है दोस्तों, एप्पल का, और एप्पल का आपको दे रहा है दोस्तों फोर्टी थाउजेंड में, तो फोर्टी थाउजेंड, तो ये आपके लिए क्या है दोस्तों, ये इसका जो है आपको सस्ते प्राइस में मिला। थोड़ा समझने का कोशिश कीजिएगा, दोनों का प्रोडक्ट अलग है, बिजनेस अलग है, इसलिए दोनों का इंट्रिंसिक वैल्यू भी अलग है, ठीक है। तो इसी वजह से दोस्तों ये जो बजाज फाइनेंस है इसका जो इंट्रिंसिक वैल्यू थोड़ा महंगा है, तो आप ये मत सोचिए कि Bajaj finserv थोड़ा कि उसका प्राइस बहुत ज़्यादा है तो उसको नहीं खरीदेंगे हम, तो भाई इसी को खरीदेंगे, तो आपकी मर्जी है। लेकिन ये मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए ये जो वीडियो बनाया जा रहा है ये नॉलेज पर्पज़ के लिए बताया जा रहा है और ये आपको समझना है और कुछ भी नहीं करना है यहाँ पर। और ये देखिए मैं आपको ग्राफ के थ्रू दिखा रहा हूँ दोस्तों, ये है बजाज फाइनेंस, ठीक है। बजाज फाइनेंस ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये जो दोस्तों यहाँ पर देखिए यहाँ से स्टार्ट हुआ था तो 2000 से, और इसका देखिए 2000, तो ये 2000 के लेवल में ही चलता था। लेकिन दोस्तों ये देखिए 5000 के लेवल में जा रहा था, लेकिन इसका जो इंट्रिंसिक वैल्यू था काफ़ी नीचे था और ये ओवर वैल्यूड में ट्रेड कर रहा था, ओवर वैल्यूड में ट्रेड कर रहा था। लेकिन दोस्तों Bajaj finserv वो अपने अंडर वैल्यूड में ट्रेड कर रहा था, इंट्रिंसिक वैल्यू के नीचे में। तो गाइस यहाँ पर हम चार्ट के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर मैं आपके सामने ऑल टाइम लगाऊंगा, फाइव ईयर का चार्ट लगाऊंगा और देखते हैं दोस्तों कौन सा स्टॉक ज़्यादा गिरावट हुआ है। अगर आप देखोगे तो बजाज फाइनेंस में ही ज़्यादातर गिरावट हुआ है। ये रहा आपके सामने चार्ट। तो अगर हम यहाँ पर देख लेते हैं दोस्तों ये स्टॉक लगभग यहाँ पर देख लीजिए 24 फरवरी, ठीक है, 24 फरवरी 2020 में ये स्टॉक जो है दोस्तों 4900 के आसपास था। लेकिन यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों फरवरी के बाद मार्च और अप्रैल में ये स्टॉक का प्राइस जो था दोस्तों 2000 के आसपास हो चुका था, 2000 के आसपास, ठीक है। तो लगभग हम बोल सकते हैं दोस्तों मोर देन 50% ये जो स्टॉक है टूट चुका था, मोर देन 50% ये स्टॉक जो है टूट चुका था एक हिसाब से। और अगर हम देखते हैं दोस्तों ये जो Bajaj finserv है, देखिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, हम यहाँ पर कंपटीशन नहीं कर रहे हैं कि बजाज फाइनेंस अच्छा है या Bajaj finserv। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो Bajaj finserv है ये आपको सस्ते वैल्यूएशन में मिल रहा है। अब आपके ऊपर डिपेंड है कि आप कहाँ पैसा लगाते हो। देखिए अगर आपके पास दो प्रोडक्ट है, एक दिखने में अच्छा है और एक इनसाइड से अच्छा, मतलब कि एक आउटसाइड लुक होता है दोस्तों और एक इनसाइड।
तो आप क्या देख के खरीदते हो, मर्जी वो आपकी है, लेकिन हम आपको ये बताना चाहते हैं कि Bajaj finserv का जो वैल्यूएशन है ना, वो यहाँ पर आपको सस्ते वैल्यूएशन पे और अच्छे वैल्यूएशन पे मिल रहा है। अगर आप मान लीजिए कि आप छोटे निवेशक हो, अगर आप केवल वन वन क्वांटिटी पे अगर खरीदना चाहते हो तो मुझे लगता है कि आने वाले दो सालों या पाँच सालों में तो अब आप लाखों में भी खेल सकते हो। जो छोटे निवेशक हैं वो भी अगर मान लीजिए वन वन क्वांटिटी भी दो महीने में तीन महीने में अगर ये खरीदना स्टार्ट कर देते हैं तो, लेकिन आप इसका वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, कंपाउंड इंटरेस्ट पे कैलकुलेट कीजिएगा, ठीक है, कंपाउंड इंटरेस्ट पे। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, ये स्टॉक भी बहुत ज़्यादा गिरना स्टार्ट किया था। कब? ये 9700 के आसपास हाईएस्ट मारा था 17 फरवरी। दोस्तों दोनों स्टॉक में फरवरी से ही गिरावट हो चुकी थी, लगभग निफ्टी 3400 के आसपास से गिरना स्टार्ट करता था। और दोस्तों यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो 4200 मतलब 4000 से नीचे ही चला गया था। लेकिन आज के डेट में अगर हम देखते हैं दोस्तों तो लगभग ये जो है 5290 मतलब 5300 के आसपास। और ये स्टॉक में सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप देखिए, कभी भी हमें पैसा लगाना चाहिए तो कैसे स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए दोस्तों, आपको अपर मतलब कि जिस स्टॉक में अप ट्रेंड हो वो स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए। और मेरे ख्याल से दोस्तों, मेरे ख्याल से मैं आपको बोल रहा हूँ, मैं आपको लिख के दे सकता हूँ, यहाँ पर आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है, आपको यहाँ पर प्रॉफिट होगा। आप महंगा देख के मत खरीदिए तो आपको नुकसान हो सकता है, आपको स्टॉक खरीदना है, ठीक है, क्योंकि ये स्टॉक आपको सस्ते वैल्यूएशन पे मिल रहा है। तो आप समझ लीजिए, बाकी आपकी मर्जी है। और स्टॉक देखिए ये सडन गिर चुका है कोरोना वायरस की वजह से, और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और आने वाले दिनों में देखिए जब ये बाउंस बैक मार देगा, फिफ्टी परसेंट बाउंस बैक मार देगा और लगभग दोस्तों ये एट हंड्रेड रुपीज़ के आसपास आ जाएगा, तो आपको उस दिन बहुत अच्छा प्रॉफिट हो सकता है। सपोज़ अगर बहुत लोग बोलेंगे यार मैं तो क्वान्टिटी नहीं खरीद पाऊँगा, तो मैं आपको इतना ही बताना चाहता हूँ, इसका जो वैल्यू है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर केवल आप वन क्वांटिटी खरीदते हो फाइव थाउजेंड के रेंज में और कल को दोस्तों एट थाउजेंड रुपीज़ हो जाता है, तो आपको यहाँ पर थाउजेंड में प्रॉफिट हो रहा, लगाया था फाइव थाउजेंड तो six thousand, seven thousand, eight hundred, eight thousand, तो आपको टू या थ्री थाउजेंड आपको यहाँ पर ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। आप ये मत सोचिए कि मैंने फाइव थाउजेंड में अगर मैं लगाता कहीं पे मान लीजिए छोटे वाले स्टॉक में दो रुपये वाले में, तो मैं पाँच हज़ार सौ, पाँच सौ या हज़ार क्वान्टिटी खरीद पाता। तो आप उसके बारे में मत सोचिए, क्वान्टिटी नहीं क्वालिटी पे जाइए, ठीक है। क्वालिटी अगर आपके पास होगा तो आप कहीं से भी पैसा कमा सकते हो। तो दोस्त मेरे तरफ से अगर आप सोचना चाहते हो तो मैं बोलूँगा Bajaj finserv आपको अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे मिल रहा है। बाकी आप एक बार ज़रूर देख लीजिए, आप अपने फाइनेंशियल जो भी एडवाइज़र है उनसे कंसल्ट कर लीजिए क्या सही है और क्या गलत है। और मुझे लगता है दोस्तों आप एक क्वांटिटी भी खरीदना स्टार्ट करोगे तो आने वाले दो सालों में, पाँच सालों में आप जो है लाखों में भी खेल सकते हो। ये मेरा एक्सपेक्टेशन था, ठीक है। अगर आपको दोस्तों मान लीजिए आप मुद्दे की बात पे आते हैं, अगर आपको डीमेट अकाउंट ओपन करने में कोई तकलीफ हो रही है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोस्तों, आप यहाँ पर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ आपको जो है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपका डीमेट अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो भी आपको दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। हाँ, अगर आप इंटरडे करते हो तो आपको केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा। और यहाँ पर आपको एक सपोर्ट दिया जाएगा। जो नए निवेशक होते हैं, नए निवेशक दोस्तों लॉस मेकिंग कंपनी में पैसा लगा देते हैं, जिससे उनको भारी नुकसान हो जाता है, बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। तो यहाँ पर आपको दोस्तों एंजल ब्रोकिंग के थ्रू जो है आपको सपोर्ट दिया जाएगा, गाइडेंस दिया जाएगा, वहाँ पर ऑटोमेटिक आपके पास आएगा। तो इससे क्या होगा, थोड़ा सपोर्ट मिलेगा आपको, ठीक है।
तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके दोस्तों फ्री में अकाउंट खुल रहा है, आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं। और मिलते हैं आने वाले नेक्स्ट वीडियो में।